Hey everyone welcome back to my channel. आज की क्लास में हम करने वाले हैं Shakespeare को कवर, क्योंकि Shakespeare का आपको पता है बहुत ज़्यादा एरिया आपके पेपर में आता है। आपको इस पर्टिकुलर पर्सन से रिलेटेड भी आपको बहुत ज़्यादा क्लासेस की ज़रूरत पड़ जाएगी। अगर आप पर्टिकुलर Shakespeare को कवर कर रहे हो आपको बहुत सारी क्लासेस चाहिए होंगी। बट स्टिल मैं बहुत सारे में घुसने की बजाय आपको वो वो टॉपिक रिकमेंड करूँगी जो आपको पढ़ने की ज़रूरत है। बिकॉज़ अगर हम बात करें Shakespeare की तो इन्होंने बहुत ज़्यादा वर्क्स लिखे हैं। अगर मैं प्ले बोलूँ तो प्ले इनके कितने हैं? प्ले इनके थर्टी सेवन हैं। थर्टी सेवन प्ले आप नहीं कंप्लीट कर सकते, ये आपको पता होगा। और उसको छोड़ने के बाद भी अगर हम इसके सोनेट की बात करें तो सोनेट इन्होंने वन फिफ्टी फोर लिखे हैं। तो आप देख रहे हो इतने सारे वर्क्स आप नहीं कवर कर सकते, किसी भी पेपर की तैयारी कर रहे हो नहीं कर सकते। इसलिए स्मार्टली क्या है कि हम उन उन चीज़ों को देखेंगे जो चीज़ें इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट हैं। ऑलराइट, एनीवेज, जब आप बात करते हो Shakespeare की तब आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती हैं, जैसे कि इनको क्या-क्या बोला जाता है। इनको बोलते हैं हम इंग्लैंड के नेशनल पोइट, ठीक है, ये हमारे इंग्लैंड के नेशनल पोइट कहलाए जाते हैं। वो क्यों? क्योंकि आपको भी पता है, क्योंकि इन्होंने इतने वर्क्स लिख दिए हैं कि आप इनको अलग-अलग नाम से जानते हो। हाँ, एक बार क्वेश्चन, बहुत पहले एक क्वेश्चन आया हुआ था कि बार्ड ऑफ एवॉन कौन है, तो उसको हम बोलते हैं Shakespeare, क्योंकि ये एवॉन में इनका बर्थ हुआ था, इसीलिए हम इनको बार्ड ऑफ एवॉन बोलते हैं। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। इनके प्लेज और ये अगर आपको याद रहे तो इनके नंबर्स याद रखना कि थर्टी सेवन इन्होंने लिखे हैं, वन फिफ्टी फोर इनके सोनेट्स हैं, जिस, जिसको इन्होंने डार्क लेडी एक थी, किस कौन है वो किसी को नहीं पता है, तो इसीलिए आप सिर्फ इतना याद रख सकते हो। अगर याद रखना तो डार्क लेडी कोई थी, उनको इन्होंने अपने आधे सोनेट, आधे से ज़्यादा सोनेट डेडिकेट किए थे। ऑलराइट, अब इसको छोड़ने के बाद मैं एक बैकग्राउंड की बात करूँ कि क्योंकि जब आप Shakespeare पढ़ रहे हो तो उसका मतलब है कि आप बात कर रहे हो एलिजाबेथन टाइम पीरियड की। एलिजाबेथन टाइम पीरियड में आपको पता है कि एलिजाबेथ जो थी वो दोनों को, प्रोटेस्टेंट को और कैथोलिक्स को, दोनों को बराबर में लेके चल रही थी। ऐसा नहीं था कि अगर एलिजाबेथ प्रोटेस्टेंट थी तो वो कैथोलिक्स के साथ कुछ गलत कर रही थी, ऐसा नहीं था। लेकिन जब आप इससे पहले की एज देखते हो, जब आप देखते हो कि इनके सिस्टर मैरी जो थे, ब्लडी मैरी जिसको हम बोलते हैं, वो जब थ्रोन पे थी तो उन्होंने बहुत ज़्यादा ब्लड शेड किया था। उनके ब्रदर, जब एलिजाबेथ के ब्रदर जो थे वो भी जब पहले थे वो भी, अ, प्रोटेस्टेंट थे, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा कैथोलिक्स को सप्रेस किया था। लेकिन जब एलिजाबेथ की हम बात करते हैं तब हम इसको बोलते हैं गोल्डन पीरियड ऑफ लिटरेचर, क्योंकि उस टाइम पे प्रोटेस्टेंट और जो कैथोलिक्स थे दोनों ही आराम से पीसफुली रह रहे थे। तो उस टाइम पे क्या था कि ब्लड शेड नहीं हो रहा था, वॉर की कोई बात नहीं हो रही थी। और अगर वॉर पे, डिस्ट्रक्शन पे इतना वर्क नहीं हो रहा है, लोग शांति से रह रहे हैं, तो ऑब्वियसली उनका फोकस किस पे जाता है, राइटिंग की तरफ बढ़ने लग जाता है। इसीलिए हम इसको गोल्डन पीरियड बोलते हैं, क्योंकि उस टाइम पे बहुत ज़्यादा लिटरेचर प्रोड्यूस किए गए थे।
अब हम बात करें क्योंकि Shakespeare की, क्योंकि Shakespeare भी एलिजाबेथन टाइम पीरियड से बिलोंग करते हैं तो ये आपको पता होना चाहिए कि वो एलिजाबेथन टाइम पीरियड से बिलोंग करते हैं। इसको छोड़ के क्योंकि Shakespeare ने अपने जो वर्क्स लिखे हैं वो प्लेज हैं, या तो हो सकता है वो प्लेज जो है, हो सकता है वो रोमांस कॉमेडी हो या फिर ट्रेजेडी हो या फिर कोई भी चीज़ है, लेकिन उस टाइम पे जब प्लेज लिखे जाते थे तो उसका मेन मोटिव होता था कि उसको परफॉर्म किया जाएगा, ठीक है, परफॉर्म किया जाएगा इसलिए उन्हें लिखा जाता था। मतलब कि उस टाइम पे थिएटर्स की बात होगी, क्योंकि परफॉर्म उस टाइम पे कहाँ होते थे, थिएटर पे होते थे। आज की तरह तो नहीं है कि आपको बुक्स मिल जाएंगे आप पढ़ लोगे। जब थिएटर्स की बात होती है तब आपको ये याद रखना है कि Shakespeare खुद भी एक थिएटर से एसोसिएट थे, एक थिएटर से लिंकअप हो रखे थे। जो, जो Shakespeare है वो अपने सारे ही वर्क्स को ना एक कंपनी के लिए लिखते थे, क्योंकि ऐसा नहीं था कि Shakespeare अपने वर्क्स को सीधे जाके थिएटर में बेच देंगे, ऐसा नहीं होता था। तो जो भी पर्सन लिखते थे वो किसी न किसी कंपनी के लिए अपने सामान को लिखते थे। हो सकता है आपका ट्रेजेडी हो, कॉमेडी हो, जो भी चीज़ें हैं, जो भी प्ले हैं, वो किसी न किसी कंपनी के लिए लिखे जाती थी। और Shakespeare अपनी जो जिस कंपनी के लिए लिखते थे उसका नाम था लॉर्ड चैम्बरलेन्स। लॉर्ड चैम्बरलेन्स, यहाँ पे ई आएगा, मैन। तो ये उनकी कंपनी का नाम था। अब इस टाइम पे ये इस कंपनी के लिए लिखते थे, ये कंपनी आगे थिएटर को उन सभी चीज़ों को प्रोड्यूस करने के लिए देती थी या फिर वो जो भी करेंगे बनाएंगे। लेकिन क्योंकि ये जो कंपनी थी ना, ये कंपनी प्लस में Shakespeare के जो शेयर्स थे वो हाफ हाफ थे, मतलब ये कंपनी आधी Shakespeare चलाती थी, वो Shakespeare चलाते थे और आधी इस कंपनी के जो शेयर्स थे वो किसी और पर्सन के पास थे, मतलब इस कंपनी के पास थे। अब बाद में क्या हुआ, जब एलिजाबेथ की डेथ हो गई तो ये जो कंपनी पहले एलिजाबेथ के अंडर में चला करती थी, अब क्योंकि एलिजाबेथ की डेथ हो गई है तो इसको छोड़ के क्या हुआ, एक नए किंग आते हैं। अब आपको पता होगा कि नए किंग कौन आए थे। अब जब नए किंग जब आते हैं तो वो क्या करते हैं, इस कंपनी का नाम चेंज कर देते हैं। तो जब किंग जेम्स आते हैं, किंग जेम्स the first आते हैं, तो वो इस कंपनी का नाम चेंज करके इसको क्या कर देते हैं, इसको कर देते हैं किंग्समैन। ऑलराइट, तो अब इस कंपनी का नाम हो गया है किंग्समैन, और किंग्समैन को बाद में चेंज किया गया, मतलब चेंज तो क्या किया गया, क्योंकि पहले एक कंपनी थी और बाद में इस कंपनी ने अपना एक खुद का थिएटर भी ओपन कर दिया कि अब ये खुद ही, पहले ये जो काम दूसरे थिएटर को दिया करते थे, अब इन्होंने उसी कंपनी ने अपना खुद का एक थिएटर बना लिया और उस थिएटर का नाम आपको बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, उसका नाम है the globe theatre. अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है वो भी आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ। वो इसलिए है क्योंकि इसके ऊपर ना आपके चार पांच बार क्वेश्चन आ चुके हैं। एक बार तो मेरे टाइम पे भी आया था, मतलब कि जून ट्वेंटी थ्री में भी आया था एक क्वेश्चन ग्लोब थिएटर से रिलेटेड। ग्लोब थिएटर इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो ये है कि ये जो थिएटर है वो Shakespeare से रिलेट करती है। तो एक बार क्वेश्चन तो ये आया था कि Shakespeare जो है वो किस थिएटर से रिलेटेड है, एसोसिएटेड है, तो उसका आंसर है the globe theatre. दूसरा क्वेश्चन ये आया था कि जब ये जो ग्लोब थिएटर है ये बाद में जल गया था, ये ग्लटेड डाउन हो गया था, बर्न डाउन हो गया था, कब? जब हेनरी जब हेनरी द एट्थ जो प्ले है Shakespeare का उसे परफॉर्म किया जा रहा था, उस टाइम पे इसमें आग लग गई थी, क्योंकि जो कैनवस था उसमें पीछे से आग लग गई और जिससे कि पूरा थिएटर जो है वो आपका जल गया। तो क्या चीज़ें आपको इसमें याद रखनी है, क्योंकि याद रखने की चीज़ें ये हैं कि एक तो आपको ये याद, याद रखना है कि ये बार्ड ऑफ एवॉन है, ठीक है, ये डार्क लेडी को इन्होंने अपने सोनेट जो हैं वो कहीं ना कहीं डेडिकेट किए हैं। लॉर्ड चैम्बरलेन मैन, उसको छोड़ के the Globe Theatre, the Globe Theatre के साथ आपको ये याद रखना है कि ये कब ग्लोटेड डाउन हुआ, क्योंकि मेरे पेपर में आया था कि जो ग्लोब थिएटर है उसमें आग लग गई थी, उस टाइम पे कौन सा जो प्ले है वो परफॉर्म हो रहा था, तो उस टाइम पे हेनरी द एट्थ जो है वो परफॉर्म हो रहा था, इसको परफॉर्म किया जा रहा था। और अगर मैं डेट की बात करूँ तो 1613 में ये ग्लोटेड डाउन हुआ था। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है Shakespeare से रिलेटेड। अब हम बात कर लेते हैं जो Shakespeare है उनके वर्क्स की, ठीक है। ऑल राइट, I hope ये विजिबल होगा आपकी स्क्रीन पे अच्छे से। तो Shakespeare के जितने भी वर्क्स हैं हम उनको चार कैटेगरी में डाल देते हैं, मतलब फोर अलग-अलग, अ, टाइम पीरियड पर डाल देते हैं, क्योंकि इनके इतने सारे वर्क्स हैं तो आप सबको नहीं पढ़ सकते हो, पर फिर भी इनको हम अलग-अलग कैटेगरी में डालते हैं। जैसे कि फर्स्ट पीरियड है इनका, जब fifty eight, fifteen eighty eight की बात करते हैं, नाइन्टी थ्री तक उनका एक पहला पीरियड था, जब उन्होंने जो वर्क्स लिखे हैं वो मैक्सिमम क्या है, एक्सपेरिमेंट कर रहे थे वो अपनी चीज़ों पे, उन्हें उतना लिखना नहीं आता था। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको ये सारे ही वर्क्स पढ़ने हैं, क्योंकि ये सारे वर्क आप पढ़ नहीं पाओगे। ये एक नॉर्मल सी कॉमन सेंस की बात होती है कि इतने सारे, इतने सारे क्या पॉसिबल है आप पढ़ो, इनकी समरी, इनके कैरेक्टर याद रखो, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो आपको क्या क्या याद रखना है, जो कि, अ, मेरे अकॉर्डिंग जो आपको याद रखना है, जिसकी हम सिर्फ समरी समरी करेंगे, ये है। Then two gentleman of Verona है, द कॉमेडी ऑफ एरर है, मिडसमर नाइट ड्रीम, ये इंपॉर्टेंट है। रोमियो एंड जूलियट तो बहुत आसान सी है, लेकिन आपने सुना भी होगा, क्या पता आपको उसकी स्टोरी पहले से भी पता हो। देन सेकंड फेज़ आता है इनका, जब इन्होंने क्या है कॉमेडीज़ बहुत लिखी हैं और क्रॉनिकल्स लिखे हैं। क्रॉनिकल्स क्या होता है, जब आप जैसे किसी किंग के ऊपर लिख रहे हो, उसके नेक्स्ट सक्सेसर के ऊपर लिख रहे हो, उसके नेक्स्ट सक्सेसर के ऊपर लिख रहे हो, तो जैसे कि रिचर्ड है, यहाँ पे अगर आप बात करो जैसे हेनरी द फोर्थ का पार्ट वन, पार्ट टू, फिर हेनरी द फिफ्थ आते हैं, तो इस तरीके से जब ये होता है तो उसे हम बोलते हैं क्रॉनिकल्स में लिखे गए हैं। इस टाइम पे इन्होंने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क्स को भी, अ, पब्लिश किया था। अब इसमें इंपॉर्टेंट कौन-कौन से हैं जो आपको ध्यान रखने हैं, जिसकी समरी में भी आपको पढ़नी पड़ेगी या फिर हम साथ में पढ़ेंगे उसको, तो रिचर्ड है, मर्चेंट ऑफ द वेनिस है, एंड देन आपका हेनरी के दोनों पार्ट आपके इसमें आ जाएंगे। टेमिंग ऑफ शू है, ये इसको टेमिंग ऑफ द शू है, इसको दोबारा से पढ़ा जा रहा है, इस बार इसको, अ, एक फेमिनिस्ट अप्रोच के साथ पढ़ा जा रहा है, क्योंकि आपको पता है धीरे धीरे टाइम चेंज होता है, तो जितने भी पुराने वर्क्स होते हैं, इंपॉर्टेंट वर्क्स होते हैं, उनको दोबारा से एक बार दोबारा से रिवाइज करते हैं, लाइक अलग अलग अप्रोच के साथ उसको पढ़ना शुरू किया जाता है। तो दोबारा से टेमिंग ऑफ द शू को पढ़ा जा रहा है फेमिनिस्ट अप्रोच के साथ, क्योंकि इसमें जिस तरीके से, अ, Shakespeare ने पोर्ट्रेट कर रखा है कि एक विमेन को इस तरीके से टेम करने की ज़रूरत है, टेम मतलब उसे कंट्रोल करने की ज़रूरत है, इसलिए इसको दोबारा से पढ़ रहे हैं। देन आपके पास आ जाती है Twelfth Night, Twelfth Night important है, ये अच्छी कॉमेडी है, इंटरेस्टिंग भी आप पढ़ सकते हो। देन आता है इसका थर्ड पीरियड जो कि इंपॉर्टेंट है। थर्ड पीरियड आपको सबसे ज़्यादा याद रखना है, वो क्यों? क्योंकि इस टाइम पे क्या था, इन्होंने अपने ग्रेट ट्रेजेडीज़ लिखी हैं जो सबसे फेमस है। जूलियट एंड सीजर है, हैमलेट, हैमलेट के ऊपर हमेशा क्वेश्चन आता है, हमेशा आप चाहे कोई भी पेपर उठा लो आपको हैमलेट के ऊपर क्वेश्चन मिलेगा। हैमलेट के ऊपर नहीं भी मिलेगा तो आपको हैमलेट मैच द फॉलोइंग में मिल जाएगा, सीक्वेंस में मिल जाएगा। इसमें आपके पास ओथेलो है, किंग लियर है, मैकबेथ है, क्लियोपेट्रा वाला भी है। तो मेरे पेपर में जो आए थे दो तीन बार में, एक बार इनके ऊपर कमेंट आया था, एक बार इन चारों को सीक्वेंस में लगा रखा था कि किसकी पब्लिशिंग कब हुई है, वो आपको सीक्वेंस में लगाना है, क्रोनोलॉजिकल वे में लगाना है। तो आप ये देख के चलो कि आपको इनका सीक्वेंस याद करना है कि कौन पहले आया, उसके बाद कौन सा पब्लिश हुआ, फिर कौन सा पब्लिश हुआ। एक ऐसा नहीं कि रटना है, लेकिन फिर भी आप जब दो तीन बार इन चीज़ों को देख लोगे तो आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कौन सी चीज़ें कब आई हैं। फोर्थ पीरियड आता है इनका। फोर्थ पीरियड में इन्होंने ड्रामेटिक रोमांस लिखा है, इसमें से ज़्यादा कुछ पूछा नहीं जाता है। तो हाँ, टेम्पेस्ट है जो इम्पोर्टेंट है, तो इसको हम अपना साइड में रख लेते हैं, बाकी ये सारी चीज़ें हैं जो आपको इसमें पढ़नी होंगी। Alright, anyways, one just one second, ये चीज़ें आप इसमें देख लेना जो जो आपको लिखना है। मैंने इसे इरेज कर दिया इसीलिए, ताकि आप इसका अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट इसका ले लेना। एंड देन अब हम बात आते हैं एक नए आस्पेक्ट पे जो Shakespeare से रिलेटेड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब Shakespeare के वर्क्स की हमने बात कर ली, हमने ये बात कर लिया कि उन्होंने क्या क्या लिखा है या फिर किस तरीके से वो किस थिएटर से एसोसिएट करते थे। लेकिन अब बात आती है हमारी जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके ऊपर क्वेश्चन आता है, जो है फर्स्ट फोलियो। अब आप बोलोगे कि ये क्या है, तो फर्स्ट फोलियो जो है वो पब्लिश हुआ था 1623 में। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें Shakespeare के, Shakespeare ने खुद थोड़े ना अपने सारे वर्क्स को कहीं ना कहीं कलेक्ट किया, नहीं ऐसा नहीं था। बाद में इनके फ्रेंड थे, इनके एक फ्रेंड थे और जहाँ पे Shakespeare खुद भी काम करते थे ना, जो इनके, क्योंकि ये भी एक चैम्बरलिन, जो हमने बात की लॉर्ड चैम्बरलिन मैन उस कंपनी से एसोसिएट थे, तो उन्हीं का एक को एक्टर था, को एक्टर या फिर इनके फेलो एक्टर थे, उन्होंने, जिनका नाम था जॉन हैमिंग्स, प्लस इनके एक फ्रेंड थे जिनका नाम था हेनरी कॉन्डेल। इन दोनों पर्सन ने मिलके फर्स्ट फोलियो जो है वो बनाया था या फिर कंपाइल किया था उनके वर्क्स को। तो ये पूछ रखा है एक बार कि फर्स्ट फोलियो की डेट क्या है, तो फर्स्ट फोलियो की डेट 1623 है, ये आपको पता होनी चाहिए। अब इसी फर्स्ट फोलियो में प्रीफेस भी था, क्योंकि आपको पता है प्रीफेस भी लिखा जाता है बहुत सारी जगह पे। तो इसका प्रीफेस किसने लिखा है? प्रीफेस लिखा है बेन जॉनसन ने। अब बेन जॉनसन को सुन के आपको याद आ रहा होगा। तो इसी तरीके से जब आप कंटिन्यू करोगे ना अपनी पढ़ाई को, अपनी स्टडीज़ को, जब आप कनेक्ट करोगे तब आपको मज़ा आने लगेगा कि कैसे ये जो बेन जॉनसन है यहाँ पे भी कनेक्टेड है, कैसे जो Shakespeare है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा लोगों ने कमेंट किए थे और उनके कमेंट पेपर में आते हैं। अब इनकी एक बहुत फेमस लाइन है, बहुत फेमस लाइन है, हो सकता है क्या पता आपके पेपर में आ जाए कि ये किसने बोला है।
not of an age but for all time. ये लाइन इनकी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या बोला Shakespeare के लिए इन्होंने? इन्होंने बोला कि जो Shakespeare है वो किसी एक पर्टिकुलर एज के लिए नहीं है, वो हर एक टाइम के लिए है, क्योंकि उनकी जो वर्क है, अब आप देखो कि उन्होंने किस टाइम पे लिखा था और स्टिल हम उनके वर्क्स को पढ़ रहे हैं। तो ऐसा नहीं था कि एक एज चली गई, एलिजाबेथन एज चली गई तो ख़त्म हो गया, या फिर जॉनसन की एज चली गई तो ख़त्म हो गया, वो अभी तक टिल प्रेजेंट हम उसे पढ़ रहे हैं। तो ये ऑल टाइम उन्होंने इस तरीके से लिखा है। Shakespeare के बायोग्राफर का नाम आपको पता होना चाहिए कि उनकी जो बायोग्राफी है वो भी, क्योंकि जो इनकी बायोग्राफी है वो किसने लिखी है, तो वो लिखी है निकोलस ने, निकोलस रो ने। ये उनके पहले बायोग्राफर थे, फर्स्ट बायोग्राफर थे Shakespeare के। मैं बस शॉर्ट में लिख, लिख रही हूँ, आप समझ जाना इसको। तो ये इंपॉर्टेंट है इनका नाम। इसको छोड़ने के बाद एक क्वेश्चन ये आता है कि ऐसा कौन सा पर्सन था जिसने Shakespeare के ऊपर नेगेटिव वे में रिमार्क किया है, उनको पसंद नहीं करते थे, तो उनका नाम आप लिख लो, रॉबर्ट है, रॉबर्ट ग्रीन। इन्होंने Shakespeare के ऊपर अटैक किया था। इन्होंने, आपको पता है, एक बहुत ही मज़ेदार बात बोली थी, इन्होंने एक बहुत ही मज़ेदार लाइन बोली थी। इन्होंने बोला था कि Shakespeare क्या है, एक क्रो है, ठीक है, एक कौवे जैसे हैं जिन्होंने अभी अभी स्टार्ट किया है, वो एक अपने आप को इस तरीके से छुपा के रखते हैं और उन्हें लगता है कि बहुत स्मार्ट लग रहे हैं, या फिर उन्होंने ऊपर से ऐसे फैदर्स लगा रखे, ब्यूटीफुल फैदर्स लगा रखे हैं। तो वो चीज़ इन्होंने इनके ऊपर अटैक करी थी कि वो एक अपस्टार्ट का क्रो है, है तो वो एक कौवे ही, लेकिन वो अपने आप को ब्यूटीफाई करने के लिए फैदर्स लगा के घूम रहे हैं। तो उनकी राइटिंग के ऊपर ये रिमार्क दिया गया था। इसके बाद और एक दो पर्सन और है जो आपको पता होना चाहिए, जिसके बारे में आपको पता हो, जैसे कि कोलरिज है, कोलरिज ने इनको एडमायर किया था हमेशा ही। और जो आपने नाम सुना होगा जॉर्ज का, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का, इन्होंने Shakespeare के जो जितने भी एडमायरर्स थे ये भी उन्हें कहीं ना कहीं पसंद नहीं कर रहे थे। तो इन्होंने कहा कि जो Shakespeare है ना, उनको बहुत ज़्यादा लोग पसंद करते हैं, उनकी राइटिंग को पसंद करते हैं, और कहीं ना कहीं मॉकरी करी उसकी कि इतनी अच्छी चीज़ें नहीं लिखी उन्होंने जितना लोग उसको बढ़ चढ़ के दिखावा कर रहे हैं या फिर बोल रहे हैं। और इसके लिए इन्होंने एक वर्ड यूज़ किया जिसका नाम था बार्डोल्ट्री। ये, ये वर्ड आता है, इसका मतलब होता है जब आप किसी को एक्सेस में प्रेस करते हो, बार्डोल्ट्री। तो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने उनको ये बोला है। एंड इसको छोड़ने के बाद एलियट ने भी इनको प्रेज़ किया है, आपके हैरोल्ड ब्लूम ने भी इनको प्रेज़ किया है। एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये है, जब हम बात करते हैं हैरोल्ड की, ठीक है, हैरोल्ड ब्लूम की जब हम बात करते हैं तो उनकी एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इन्होंने बोला कि जो Shakespeare है, कोट में उनकी लाइन है, Shakespeare was higher than Plato and Saint Augustine. अब ऑगस्टिन कौन थे? अगर आपने मेरी क्लासेस ली हैं, अगर आपने ब्रिटिश लिटरेचर की फर्स्ट क्लास ली थी, तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि जो सेंट ऑगस्टिन थे He was the person जो घूम घूम के क्रिश्चियनिटी को स्प्रेड कर रहे थे सबसे पहले। जब क्रिश्चियनिटी हम बात करते हैं कि वो इतनी प्रिवलेंट नहीं थी, इतनी ज़्यादा फैली हुई नहीं थी उस टाइम पे। तो ब्लूम ने क्या बोला कि Shakespeare उनसे और जो प्लेटो हैं उनसे भी ज़्यादा, उनसे भी ज़्यादा उनकी फ़ैन फॉलोइंग है या फिर उनसे ज़्यादा वो अच्छा लिखते हैं, उनसे ज़्यादा उनके जो राइटिंग है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, या फिर उस, उन दोनों से ज़्यादा जो Shakespeare है वो इंपॉर्टेंट है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद होनी चाहिए अगर आप Shakespeare को कवर कर रहे हो। बाकी, बाकी Shakespeare से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट वर्क्स होंगे, जैसे हमने यहाँ पे भी डिस्कस किया था, जो इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं उनको हम कहीं ना कहीं कवर करेंगे। तो सबसे पहले मैं सोच रही हूँ कि हम कर लेते हैं the gentleman of Verona, where is it is, या तो जेंटलमैन ऑफ वेरोना ये इंपॉर्टेंट है, पहले हम इसको करेंगे and then one by one चलेंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जो होगा हमारा वो हम इस पर फोकस करेंगे कि हम यहाँ पे फोकस करें, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट एरिया है आपका। आपको जूलियस सीजर पढ़ना है, हैमलेट तो बिल्कुल ही पढ़ के जाना है अच्छे से। ग्रेजुएशन में पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है, मास्टर्स में पढ़ा है तो भी अच्छी बात है, क्योंकि पढ़ा सबने होता है, लेकिन जो क्वेश्चन है ना वो थोड़ा सा घुमा फिरा के आता है। आपको लगता है कि आपने पढ़ा तो है, लेकिन क्वेश्चन कई बार आता है कि जो घोस्ट है इसमें, हैमलेट में जो घोस्ट है वो कितनी बार अपीयर हुआ है, तो वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो कई बार आता है कि जो हैमलेट है, क्योंकि हैमलेट की जो, जिस तरीके से वो डिपेक्ट कर रहा होता है, जिस तरीके से वो दिखा रहा होता है कि उसे हेलुसिनेशन है या फिर वो मेंटल होने की एक तरीके से दिखावा कर रहा होता है, तो पागल हो रहा है, तो वो चीज़ें किस चीज़ को डिपेक्ट कर रही हैं, ऐसी चीज़ें इसमें हैमलेट में पूछी जाती हैं। और Othello and King Lear, King Lear and Macbeth में मैक्सिमम कैरेक्टर आते हैं, ज़्यादा कुछ आता नहीं है इन दोनों में। इनकी जो डॉटर है उनका कैरेक्टर आता है, मैकबेथ में जो उनकी वाइफ है उनका कैरेक्टर कई बार आता है, तो बस। लेकिन मेन फोकस क्या है हम यहाँ पे रखने वाले हैं, बाकी इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, तो उस हिसाब से आपको करना है। So that's all for today's video and here it is. Thank you कि आप इतनी देर यहाँ पे रुके हुए थे, एंड I hope कि आपने जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी उनको नोट डाउन कर लिया होगा। मैं एक बार फिर से बोलना चाहूँगी कि यहाँ पे आपका जो है आपको Shakespeare के प्लेस के नंबर पता होने चाहिए। बार्ड ऑफ एवॉन को बोलते हैं, डार्क लेडी को उन्होंने अपने जो सॉनेट्स उनको डेडिकेट किया था। लॉर्ड चैम्बरलिन मैन जो कंपनी थी उससे एसोसिएट कर देते, बाद में इसका नाम चेंज करके किंग्स मैन रख दिया गया था। और इसने बाद में अपने आप को एक थिएटर के रूप में डेवलप किया और द ग्लोब थिएटर उसका नाम पड़ गया, और बाद में एक ग्लटेड डाउन हो गया, मतलब कि बर्न डाउन हो गया जब हेनरी द एट्थ को वो फॉर्म किया जा रहा था। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। And yeah I will see you in the next video. Bye bye.